Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number two, express each of the following decimals in the form p by q. तो हम यहाँ सॉल्व करेंगे वन बाई वन। हमें एक्सप्रेस करना है इन सभी डेसिमल्स को पी बाई क्यू के फॉर्म में, मतलब कि रेशनल नंबर के फॉर्म में। चलिए सॉल्व करते हैं। फर्स्ट फर्स्ट हमारा है 0.4 बार। सबसे पहले क्या करते हैं कि इसमें लेट कर लेते हैं, let x equal to zero point four bar. ठीक है, सपोज कर लिया हमने। तो हम यहाँ पर इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में पहले लिख लेंगे। तो 0.4 बार का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये है कि 4 जो है इनफाइनाइट टाइम्स लिखा जाएगा, zero point four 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 लिखा जाएगा। तो हम लोग केवल तीन बार लिखेंगे डॉट डॉट डॉट, और उसके बाद डॉट लगा देंगे। तो डॉट बता रहा है कि मतलब फोर को कई बार मतलब इनफाइनाइट टाइम्स जो है रिपीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो तरीका है कन्वर्ट करने का वो ये है कि डेसिमल के राइट साइड में जितने पर बार लगा रहेगा उतने ही जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। मतलब कि यदि एक नंबर पर बार लगा हुआ है, मतलब एक डिजिट पर बार लगा हुआ है तो हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। यदि टू डिजिट्स पर बार लगा हुआ है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। यदि फोर डिजिट पर लगा हुआ है तो मतलब थ्री डिजिट लगा हुआ है तो वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में। तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर फोर बार मतलब एक ही पर लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे कि टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे बोथ साइड्स में। तो यहाँ पर लिख भी लेंगे उसी बात को कि multiplying by multiplying by ten on both sides, on both sides. ये आपका इक्वेशन जो है वन है, तो इक्वेशन वन के बोथ साइड्स में टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या मिल जाएगा, यहाँ मिलेगा आपको टेन एक्स इक्वल टू, यहाँ मिलेगा आपको four point four four four. तो आप जो है ये मैंने देखिए यहाँ पर डेसिमल जो है एक प्लेस आगे चला जाएगा तो four point four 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 आने लगेगा। तो हमने तीन बार इसको लिखा है क्योंकि तीन बार यहाँ भी लिया गया है, इसलिए मैंने इक्वल टाइम्स में यहाँ भी लिखा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो हम जितने चाहें जितनी बार चाहें उतनी बार लिख सकते हैं। ओके, तो ये जो इक्वेशन दूसरी बार आया है उसको मान लेते हैं सेकेंड। अब नेक्स्ट जो करना है वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्टिंग। देखिए फर्स्ट इक्वेशन को, इक्वेशन फर्स्ट जो है ना इसको सेपरेट कर देंगे इक्वेशन सेकेंड से, सब्ट्रैक्टिंग फर्स्ट फ्रॉम सेकेंड।
We get, देखिए हमें पहले क्या करना होगा कि सेकेंड को पहले लिख लेना होगा, तो टेन एक्स इक्वल टू लिख लेंगे यहाँ पर four point four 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 dot dot dot. अब इसी के नीचे जो है फर्स्ट क्वेश्चन लिख लेंगे, तो एक्स इक्वल टू लिख लेंगे यहाँ पर जीरो पॉइंट, अब डेसिमल के नीचे डेसिमल आना चाहिए, तो यहाँ होगा four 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 dot dot dot. ये डॉट डॉट है मतलब कि ये डेसिमल नहीं है। ओके, अब यहाँ माइनस लगा देंगे, यहाँ माइनस लगाएंगे क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर सेपरेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए डॉट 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 ऐसे उतार लेंगे यहाँ पर ये, और ये फोर में से फोर माइनस करेंगे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यहाँ भी जीरो मिलेगा, यहाँ भी जीरो मिलेगा, पॉइंट उतार लेंगे ऐसे ही, फोर में से जीरो जाएगा फोर आएगा, is equal to ten x में से एक्स माइनस करेंगे कितना आएगा, नाइन एक्स आएगा। अब यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे नाइन से डिवाइड करके, तो यहाँ पर फोर पॉइंट जीरो जीरो है, तो डेसिमल के राइट साइड में जितने भी जीरोज होते हैं वो सारे के सारे जो है इनसिग्निफिकेंट होते हैं, तो उनको लेने की जरूरत ही नहीं है। तो फोर अपान केवल लिख लेंगे नाइन, तो four upon nine is the decimal representation of zero point four bar, sorry rational representation of, मतलब कि पी बाई क्यू के फॉर्म में हम रिप्रेजेंट किए हैं। ओके, तो यहाँ पर हम शॉर्टकट तरीका कैसे कर पाएंगे, जैसे जीरो पॉइंट फोर बार है तो इसको मतलब कि बिना ऐसे इतना बड़ा सॉल्व किए आप शॉर्टकट तरीके से सॉल्व करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, न्यूमरेटर में कुछ लिखना पड़ेगा और डिनोमिनेटर में कुछ लिखना पड़ेगा। तो देखिए न्यूमरेटर में जो फाइंड करना होता है तो जीरो पॉइंट फोर बार में क्या करते हैं कि जो भी नंबर ये होती है उसको ऐसे एज इट इज़ लिख देते हैं, मतलब कि डेसिमल हटा करके लिख देंगे तो आ जाएगा न्यूमरेटर, मतलब कि यहाँ पर फोर बार है तो फोर लिख देंगे केवल, ठीक है। और डिनोमिनेटर में देखते हैं कि जितने डेसिमल के राइट साइड में जितने डिजिट्स का डिजिट्स पर बार लगा होगा उतनी बार नाइन लिखेंगे। तो यहाँ पर एक ही डिजिट है तो नाइन एक बार लिखेंगे, और जिस पे बार नहीं लगा होता, जैसे यहाँ पर तो नहीं है कोई नंबर, यदि डेसिमल के राइट साइड में कोई ऐसा डिजिट होता जिस पे बार नहीं लगा होता तो यहाँ पर जीरो लगाते हम, माने जितनी बार ऐसे डिजिट्स मिलते उतने जीरोज हम यहाँ पे लगा देते। तो जैसे जैसे हमारे क्वेश्चंस आगे आएंगे वैसे वैसे आपको बताएंगे। तो अब चलते हैं सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो अब यहाँ पर सेकेंड वाले में क्या करेंगे, हम ये इतना लिखेंगे नहीं, जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। ओके, तो आपको समझ में यहाँ पे आ गया होगा कैसे करना है। तो अब सॉल्व करते हैं सेकेंड। तो पहले ही हम यहाँ सपोज कर लेते हैं let x equal to zero point three seven bar. तो यहाँ पर हम इसको एक्सपेंड करके लिख लेंगे zero point three seven three seven and three seven dot dot dot. अब यहाँ पर हमें पता है कि डेसिमल के राइट साइड में दो बार, मतलब टू डिजिट्स पर बार लगा हुआ है, इसका मतलब कि हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बोथ साइड्स में। तो multiplying by hundred on both sides we will get मिलेगा हमें हंड्रेड एक्स इक्वल टू, यहाँ मिल जाएगा हमें thirty seven point three seven three seven and three seven dot dot dot. Okay, तो हमारा ये पहला इक्वेशन है और ये आपका है सेकेंड इक्वेशन। अब करना क्या है कि सेकेंड में से फर्स्ट वाले को माइनस करना होगा, हमेशा यही करना है, ठीक है। तो on subtracting, on subtracting first from second we get क्या मिलेगा, देखिए पहले पहले हम ये हंड्रेड एक्स इक्वल टू इसको लिख लेंगे thirty seven point three seven three seven dot dot dot, और उसके नीचे जो है हम फर्स्ट इक्वेशन लिखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स इक्वल टू और डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखेंगे जीरो पॉइंट, यहाँ पर आएगा three seven three seven and three seven dot dot dot. अब देखिए यहाँ माइनस करेंगे तो यहाँ देखिए माइनस करेंगे तो डॉट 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 तो वैसे ही रहेगा, यहाँ पे सेवन में से सेवन जाएगा जीरो आ जाएगा, थ्री में से थ्री जाएगा जीरो आएगा, मतलब सब यहाँ पे जीरो ही आ जाएंगे डेफिनेटली यहाँ पर। ओके, डेसिमल के बाद यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे थर्टी सेवन ही आएगा क्योंकि जीरो को माइनस करना है, और यहाँ पे माइनस करेंगे तो देखिए नाइन्टी नाइन एक्स आ जाएगा। It implies x की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी thirty seven upon ninety nine. यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, थर्टी सेवन के बाद जो आने वाले ये जीरोज़ हैं इनका कोई भी सिग्निफिकेंस नहीं है, इसलिए हमने इस जीरोज़ को हटा दिया है, एलिमिनेट कर दिया। Thirty seven upon ninety nine आ गया और यही आपका रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड फॉर्म है। पी बाई क्यू के फॉर्म में हमने क्या किया है, zero point three seven bar को रिप्रेजेंट कर लिया। अब zero point three seven bar को यदि हम शॉर्टकट तरीके से सॉल्व करना चाहें, शॉर्टकट रूल लगाएं, तो क्या इसका रूल होता है, पहला होता है कि न्यूमरेटर में फाइंड करना होता है। तो न्यूमरेटर को फाइंड करने के लिए क्या करते हैं कि डेसिमल को हटा करके नंबर को लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए थ्री सेवन आ जाएगा। उसके बाद डिनोमिनेटर में क्या करते हैं कि डेसिमल के राइट साइड में जितने डिजिट्स पर बार लगा होता है उतनी बार नाइन लिख देते हैं। तो दो डिजिट्स हैं यहाँ पर थ्री और सेवन और दोनों पर बार लगा हुआ है तो नाइन नाइन लिख देंगे and this is your answer. और यहाँ पर भी आंसर वही आ रहा है। तो this is shortcut method. Okay, तो चलिए अब करते हैं थर्ड वन। हमारा तीसरा है zero point five four bar. तो आप देख सकते हैं कि zero point five four bar जो है एग्जैक्टली, अ, सेकेंड जैसा ही है, थर्ड वाला भी। तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो मतलब कि हम थर्ड छोड़ देते हैं, आप खुद करिएगा, और एग्जैक्टली वैसा ही है तो हम इसको कुछ नहीं करते हैं। अब चलते हैं हम लोग, अ, फोर्थ पे। फोर्थ पे क्या है, zero point six two one bar. तो इसमें थ्री डिजिट्स का बार निकाला गया है, तो इसमें करेंगे मल्टीप्लाई वन थाउजेंड से। ओके, तो पहली बार लिख लेते हैं ऐसे ही x equal to zero point six two one bar. तो यहाँ पर एक्सपेंड करके लिख लेंगे एक बार और, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा zero point six two one, six two one dot dot dot, दो बार ही हमने रिपीट किया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे कि वन थाउजेंड से बोथ साइड्स में मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा हमें one thousand, sorry one thousand, one thousand x equal to यहाँ पे हो जाएगा देखिए six hundred twenty one point six twenty one and six twenty one, ठीक है। दो बार यहाँ पर लिख लिए फिर से हमने। अब यहाँ पर क्या करना है कि फर्स्ट ये इक्वेशन हो गया और ये हो गया है सेकेंड इक्वेशन, तो सेकेंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को माइनस करना होगा, तो on subtraction, on subtracting, on subtracting first from second we get, तो यहाँ पर सिंपली हम लिख लेंगे यहाँ पर one thousand x equal to six hundred twenty one point six twenty one, six twenty one dot dot dot, और उसके बाद से इसके नीचे उतार लेंगे ये वाला, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा ये zero point, zero point decimal के नीचे डेसिमल रखेंगे, तो ये हो जाएगा six twenty one and six twenty one dot dot dot. अब ये माइनस करेंगे, ये माइनस करेंगे तो ये जीरो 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 आ जाएगा यहाँ पर पॉइंट, यहाँ पर उतारेंगे तो ये सिक्स ट्वेंटी वन ही मिलेगा, और यहाँ माइनस करेंगे तो मिल जाएगा आपको nine hundred ninety nine x. It implies x की वैल्यू आ जाएगी six hundred twenty one upon nine hundred ninety nine. तो आप देख सकते हैं कि यही आपका जो है स्टैंडर्ड फॉर्म है, लेकिन यहाँ पर आप कुछ कैंसिल आउट कर सकते हैं। अभी, अभी ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, तो यहाँ पर नाइन से हम कैंसिल आउट कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर ऐड करने पे नाइन आ जा रहा है। देखिए सिक्स टू एट हो जाएगा, वन नाइन हो जाएगा, तो नाइन से कटा लेते हैं, नाइन नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर एट हो जाएगा एटी वन, नाइन नाइन जा eighty one, nine eighty one, nine से कटेगा यहाँ पर तो नाइन वन जा nine, one one one, means आ जाएगा आपका sixty nine upon one one one. तो ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म है और इसका जो आ गया पी बाई क्यू के फॉर्म में वो यही होगा आंसर। ओके, तो यहाँ पर यदि आपको निकालना हो शॉर्टकट मेथड से तो न्यूमरेटर निकालने के लिए डेसिमल को बस हटा दीजिए और यहाँ पर लिख लीजिए एज इट इज़, तो सिक्स ट्वेंटी वन आ जाएगा होल अपान जितने पर बार डेसिमल के राइट साइड में जितने भी डिजिट्स पर बार लगा होगा उतनी बार हम नाइन लिख देंगे, तो नाइन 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 हो गया and that is your answer. Means इसको हम काउंट फैक्टर यहाँ पे कैंसिल आउट करेंगे तो मिलेगा हमें sixty nine upon one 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 and this is your answer. जो यहाँ पे आया था ठीक वैसे यहाँ पे आया। अब चलिए फोर्थ बात करते हैं, फिफ्थ।
125.3 बार। अब यहाँ पर भी हम पहले सपोज कर लेंगे let x equal to 125.3 bar. अब इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख लेंगे 125.333 डॉट डॉट डॉट। तो अब यहाँ पर देखिए डेसिमल के राइट साइड में जो है एक ही डिजिट पर बार लगा हुआ है और एक ही बार लगा हुआ है, तो इसका मतलब कि हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में। तो multiplying by ten on both sides we will get this equation ten x equal to one hundred twenty five point sorry one twenty five और यहाँ पे एक थ्री जो है लेफ्ट में आ जाएगा पॉइंट, फिर यहाँ पे आ जाएगा थ्री थ्री थ्री, ठीक है। तो मैंने हमेशा मैं डेसिमल के आगे जो है थ्री डिजिट ले रहा हूँ, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चार पाँच छः सात आठ जितना भी लेना चाहें ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये फर्स्ट इक्वेशन ये है और सेकेंड इक्वेशन ये है। अब ऑन सब्ट्रैक्टिंग, अब सब्ट्रैक्ट कर देंगे, किसमें से किसको करेंगे आप जानते हैं बिल्कुल, सब में वही कर रहे हैं और सब में यही करना ही है। On subtracting first from second we get, क्या मिल जाएगा, सेकेंड में से फर्स्ट माइनस करना है तो पहले सेकेंड को लिख लीजिए, टेन एक्स इक्वल टू लिख लेंगे one two five three point three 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 dot dot dot. उसके बाद ये लिखेंगे तो एक्स इक्वल टू मिल जाएगा हमें one twenty five, one hundred twenty five point three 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 dot dot dot. और माइनस करेंगे यहाँ पे तो माइनस माइनस, यहाँ पे देखिए सब जीरो से हो जाएगा, यहाँ पे जीरो जीरो आ जाएगा, यहाँ पे zero zero and zero point three में से फाइव माइनस नहीं हो पाएगा तो थर्टीन करेंगे, थर्टीन में से फाइव जाएगा एट, यहाँ पे जाएगा फोर, फोर में से टू जाएगा टू, और यहाँ से टू में से वन जाएगा वन एंड वन, इतना आ गया। अब यहाँ पर टेन एक्स में से एक्स माइनस करेंगे मिलेगा नाइन एक्स। सो अब हमारा यहाँ पे आ जाएगा एक्स बराबर one one two eight whole upon nine. Okay, तो ये हमारा आ गया आंसर। लेकिन यहाँ पर देखेंगे कि ये कैंसिल आउट हो सकता है क्या, तो ये टू ट्वेल्व हो सकता है थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन यहाँ कर लेंगे और थ्री से एक घटा लेंगे, थ्री थ्री जा नाइन और ट्वेंटी टू हो गया, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और वन एटीन हो गया, थ्री थ्री नाइन जा सॉरी थ्री सिक्स जा एटीन हो जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा ये आ जाएगा three hundred seventy six upon three. अब यहाँ पे कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा तो यही आपका जो है पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन होगा। तो इसका शॉर्टकट जो रूल है वो क्या करेंगे, देखिए डेसिमल को हटा दीजिए और यहाँ पे नंबर को लिख लीजिए, तो वन टू फाइव थ्री। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग बात हो गई क्योंकि डेसिमल के लेफ्ट साइड में कुछ नंबर है, तो यहाँ पे करते क्या है कि इसमें से माइनस कर देते हैं जिस पे बार नहीं लगा होता है उस नंबर से, और डेसिमल का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है जब न्यूमरेटर निकालते रहते हैं तम तो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम माइनस कर देंगे वन टू फाइव से, क्यों? क्योंकि इस पर बार नहीं लगा हुआ, जहाँ पे जिस पे भी बार नहीं लगा रहेगा उससे बनने वाला जो नंबर होगा वह हम माइनस कर देंगे उस नंबर में से, तो ये बन जाएगा न्यूमरेटर। अब डिनोमिनेटर लाने के लिए क्या करेंगे कि जिस पे बार लगा होगा डेसिमल के राइट साइड में जिस पे बार लगा होगा उतने नाइन से हम डिवाइड कर देंगे, तो नाइन एक ही लगेगा क्योंकि केवल एक ही डिजिट है थ्री, और उसके बाद उसके लेफ्ट में जो है और कोई भी डिजिट नहीं है तो जीरो बढ़ाने की जरूरत नहीं है बिल्कुल। हमेशा बस देखते हैं ना कि डेसिमल के राइट साइड में कोई ऐसा डिजिट है क्या जिसमें बार नहीं लगा, यदि बार नहीं लगा रहेगा तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ पे कोई डेसिमल है ही नहीं है, मतलब कि केवल एक ही डिजिट है डेसिमल के बाद वो थ्री है और थ्री बार लगा हुआ है तो एक ही नाइन रहेगा। अब यहाँ पर जो है माइनस कर लीजिए, तो अब माइनस करेंगे तो बिल्कुल इतना ही मिलेगा one one two eight upon nine, यहाँ पे कैंसिल आउट कर लीजिए तो मिलेगा आपको three hundred seventy six upon three, exactly वही नंबर मिलेगा जो यहाँ मिलेगा। चलिए फिफ्थ हो गया, अब करते हैं सिक्स्थ। देखिए सब में एक ही कॉन्सेप्ट है, बस सब में क्या करना है, अच्छा सिक्स तो कर, कर सकते हैं आप लोग क्योंकि इस ये जैसा किए थे वैसे इसको भी करना है, और ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन भी आप कर सकते हैं, लेकिन खैर बता देते हैं आपको सेवेंथ वाला, ठीक है। सेवेंथ आपको बता देते हैं, तो यहाँ पर दिया हुआ है zero point four seven bar, let x equal to zero point four seven bar. तो यहाँ पर करेंगे क्या हम, देखिए यहाँ पर एक तरीका और है, सिंपल तरीका, और वो ये है कि पहले टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए इसमें, मतलब जो जो ब्लॉक ऑफ डिजिट रिपीट नहीं कर रहा उसको पहले लेफ्ट में ला लीजिए। तो यहाँ से टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको टेन एक्स इक्वल टू, ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन बार, ठीक है। और हम इसको लिख सकते हैं, देखिए फोर पॉइंट सेवन बार को लिख सकते हैं four plus zero point seven bar, ठीक है। और हम जानते हैं कि जीरो पॉइंट सेवन बार का जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन होता है वह होता है सेवन अपान नाइन, है कि नहीं, क्योंकि हम लोग पढ़े हुए हैं कि जीरो पॉइंट वन बार रहेगा तो होगा वन अपान नाइन, मतलब कि वन अपान और जितनी बार बार लगा रहेगा उतना नाइन से डिवाइड कर देते हैं। जीरो पॉइंट टू बार रहेगा तो क्या होगा, टू अपान नाइन होगा। यदि जीरो पॉइंट थ्री बार रहेगा तो हम जानते हैं थ्री अपान नाइन होता है। तो ऐसे करके मतलब कि सारे होता है। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवन बार है तो सेवन अपान नाइन हो जाएगा। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए, नाइन फोर जा thirty six, thirty six and seven forty three, ये मिल जाएगा आपको फोर्टी थ्री अपन नाइन। इसका मतलब कि यहाँ से मिल गया हमें टेन एक्स इक्वल टू इतना, फोर्टी थ्री अपन नाइन। तो एक्स बराबर क्या मिल जाएगा यहाँ से, एक्स बराबर मिल जाएगा फोर्टी थ्री अपान टेन से डिवाइड कर देंगे तो मिल जाएगा यहाँ पे नाइन्टी। तो फोर्टी थ्री अपन नाइन्टी आ जाएगा आपका पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फास्ट रूल क्या है, तो यहाँ से क्या करना होगा कि न्यूमरेटर में लाने के लिए आपको पहले डेसिमल हटा दीजिए, तो मिलेगा आपको फोर्टी सेवन, माइनस कर देंगे जिस पे बार, देखिए डेसिमल के राइट साइड में कोई ऐसा डिजिट है क्या जिस पे बार नहीं लगा, तो बिल्कुल ही एक डिजिट है यहाँ पे फोर, तो फोर को हम माइनस कर देंगे। सॉरी सॉरी वैसे मतलब कि डेसिमल के राइट साइड में हम यहाँ पर न्यूमरेटर लाने के लिए कुछ भी ऐसा नहीं सोचते कि डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर होगा वही करेंगे। हम बस ये सोचते हैं कि जिस पे बार नहीं लगा रहेगा उन सभी डिजिट से बनने वाला जो नंबर होगा उसी को माइनस करेंगे। यहाँ पे फोर को माइनस कर लेंगे। और डिनोमिनेटर में क्या करना होता है कि देखते हैं कि डेसिमल के राइट साइड में कितने पर बार है, तो केवल सेवन पर बार है, तो सेवन पर बार है मतलब कि नाइन लिखेंगे। और फिर देखते हैं कि डेसिमल के राइट साइड में कितने ऐसे डिजिट्स हैं जिसमें बार नहीं लगा, तो केवल एक ही डिजिट है वो है फोर, तो एक जीरो बढ़ाएंगे बस। इसका मतलब कि ये आपको मिल जाएगा फोर्टी थ्री, माइनस करेंगे तो फोर्टी थ्री आएगा, फोर्टी थ्री अपन नाइन्टी मिल जाएगा, जो कि आप देख रहे हैं फोर्टी थ्री अपन नाइन्टी है, ये भी फोर्टी थ्री अपन नाइन्टी है। तो ये तरीके हैं सॉल्व करने के। तो यहाँ पर ये सिंपलेस्ट तरीका है मेरे ख्याल से फोर पॉइंट सेवन बार को ऐसे सेपरेट करके और सॉल्व करने का, और ये आसान तरीका है। तो आप ऐसे सॉल्व करिएगा, बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा। और 4.7 का और 125.3 बार इन सब का जो है ऐसे निकाला जा सकता है, जिससे मैंने यहाँ पे निकाला। ओके, तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, कमेंट बॉक्स जरूर करिएगा।